नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel the pharma medicine में। दोस्तों, आज हम आपको Zincovit Syrup का रिव्यू अपने YouTube चैनल Pharmamedicine में करेंगे। इससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन अपने यूट्यूब चैनल पे देंगे। इसके use, side effects, advantage, disadvantage, drug drug interactions and all information अपने यूट्यूब चैनल पे देंगे। तो दोस्तों, आप अभी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें। दोस्तों, Zincovit Syrup में यह एक न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है। न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट क्या कहते हैं, किसको कहते हैं, क्योंकि इसमें जो भी मिला के बनाया गया उसको बोलते हैं multi vitamin and multi mineral syrups, तो इसको बोलते हैं न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट। इसमें जो Multivitamin हैं उसमें आपको विटामिन्स कई मिल रहे हैं, जैसे विटामिन ए मिल रहा है, विटामिन बी वन मिल रहा है, विटामिन बी थ्री मिल रहा है, विटामिन बी सिक्स मिल रहा है, विटामिन बी फाइव मिल रहा है, विटामिन ई मिल रहा है, विटामिन बी ट्वेल्व मिल रहा है। तो इसमें कई विटामिन आपको मिल रहे हैं, तो इस वजह से इसको बोलते हैं multi vitamin and multi minerals. जो भी मिल रहा है वो उस मिनरल्स को हम लोग कहते हैं iodine, copper, selenium, zinc, L lysine, chromium and iron. तो इसमें दो तरीके के आपको न्यूट्रिशनल supplements मिल रहे हैं। पहला तो multi vitamin and multi minerals. दोस्तों, इसमें आप Multivitamin और मल्टी मिनरल्स आप देख सकते हैं। इसमें Multivitamin जो है विटामिन बी थ्री है, विटामिन बी है, vitamin B five, vitamin B one, vitamin B six, vitamin A और विटामिन बी ट्वेल्व। और इसमें जो भी आपका मल्टी मिनरल्स है उसमें आपको लिखा है L lysine, zinc, iodine, copper, selenium और उसके बाद आयरन। इसमें सब मिला के दोनों चीज़ आपको मिलाई गई है। दोस्तों इसके इंडिकेशन दोस्तों इसके इंडिकेशंस के ऊपर आते हैं। इसका इंडिकेशंस किन पेशेंट्स के लिए रिकमेंडेशन है multi vitamin and multi minerals. तो ऐसे पेशेंट्स जिनको न्यूट्रिशन न्यूट्री पोषण पदार्थों की कमी है या न्यूट्रिशन की कमी है उनके बॉडी में, वहाँ पे इस दवा का उपयोग किया जाता है, इस सिरप का उपयोग किया जाता है। ऐसे पेशेंट जिनका इम्यून सिस्टम सही तरीके से डेवलप नहीं हुआ रहता है या इम्यून सिस्टम वीक हुआ रहता है, वहाँ के पेशेंट्स के लिए इस दवा का उपयोग किया जाता है, इस सिरप का उपयोग किया जाता है। कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको कमजोरी है, थकान टाइप की लग जाती है, काम करते करते बहुत थकान टाइप की लग जाती है, हाथ पैर में दर्द होने लगता है, तो वहाँ पे भी इस सिरप का उपयोग किया जाता है। ब्लड फॉर्मेशन के लिए भी इस सिरप का उपयोग किया जाता है, क्योंकि इसमें आयरन इन सारी चीज़ों को मिला के इस दवा का बनाया गया है, तो इस सिरप को बनाया गया है। तो ऐसे पेशेंट जिनको ब्लड फॉर्मेशन की कमी होती है, ब्लड की कमी होती है, वहाँ पे भी इस दवा का उपयोग किया जाता है, क्योंकि वहाँ पे भी ये ब्लड फॉर्मेशन को बढ़ा के काम करती है, आपके इम्यून सिस्टम को डेवलप करके काम करती है, आपकी कमजोरी को हटाती है, हाथ पैर में जो दर्द हो रहा होता है उसको दूर करती है। मतलब इसका जो एडवांटेज है वो मल्टी एडवांटेज है, आपको विभिन्न रोगों से भी दूर करती है, आपको एनीमिया जैसे प्रॉब्लम्स को भी दूर करती है। एनीमिया में जैसे ब्लड की कमी हो जाती है तो ब्लड फॉर्मेशन को भी बढ़ा के काम करती है। आपके बॉडी में जितनी भी विटामिन्स की कमी होती है, विटामिन्स को दूर करता है। इसको सिरप पीने से इसमें जो भी विटामिन्स हैं आपके, उसमें अगर शरीर में कोई भी विटामिन्स की कमी होती है तो विटामिन्स को दूर करता है, विटामिन की कमी को दूर करता है। कि कोई मिनरल्स की कमी आ रही है आपके बॉडी में जिस वजह से आपको थकान, दर्द और इन सारी चीज़ों का प्रॉब्लम्स हो रहा है, तो वहाँ पे भी वो Multiminierals को भी पूरा करके आपके बॉडी में और उस चीज़ों को दूर करता है जिसकी वजह से आपके बॉडी में किसी भी तरह का प्रॉब्लम्स आ रहा होता है। तो दोस्तों Zincovit Syrup जो है वो हेल्थ सप्लीमेंट है, आपके गुड हेल्थ के लिए है, आपका स्टेमिना बूस्टर के लिए, इम्यून सिस्टम को डेवलप करने के लिए, बॉडी में किसी कॉम्प्लिकेशंस को दूर करने के लिए है। दोस्तों Zincovit Syrup को आपको इसकी डोजिंग कैसे लेना है, इसको डोज इसको कैसे आपको टाइट्रेट करना है कि आप कब इसको ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप एडल्ट हैं, एडल्ट मतलब 18 के ऊपर हैं, तो आप वहाँ पे इसको खाने के बाद में लीजिए वंस अ डे। आप इसको दिन भर में एक बार लेना है, वंस अ डे आप इसको यूज करना है और लगातार थ्री मंथ तक अगर आप इसको यूज करते हैं तो इसका बेटर रिजल्ट आपके बॉडी पे ही आएगा। अगर कोई ऐसी कॉम्प्लिकेशंस हैं जिसको आप दूर करना चाहते हैं तो पहले अपने डॉक्टर के suggestion पे इसको यूज कर लीजिए। अगर इसकी एक नॉर्मल जो इसकी डोजिंग है वो हम आपको बता रहे हैं कि 18 साल से ऊपर है तो आप इसको दिन में एक बार खाना खाने के बाद यूज करिए, लेकिन कंटिन्यू थ्री मंथ के लिए आप इसको यूज करिए, तब इसकी जो बेटर बेटर रिजल्ट है वो आपके बॉडी पे इफेक्ट आएगा, आपको इन सारी की समस्याओं से दूर करेगा, जो भी फर्दर कॉम्प्लिकेशंस होंगे उसको डिले करेगा। दोस्तों ये सिक्सटी एम एल का छोटा पैक Zincovit Syrup का है और इसकी कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं, जैसे इस दवा के साथ में यूज करने पे थोड़ा सा हेडेक, बॉडी पेन इन सब आ सकता है, लेकिन ये ज़्यादा दिन तक आपके बॉडी पे इफेक्ट नहीं डाल सकता है। जब इस दवा का उपयोग आप बंद कर देंगे तो उसी के साथ इसका जो साइड इफ़ेक्ट्स है वो दूर हो जाएगा। मतलब आप जब तक दवा इसका यूज कर रहे हैं, कुछ जैसे एलोपैथ की जितनी भी मेडिकेशंस होती हैं उनमें कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत अप एंड डाउन हुआ करता है, मतलब थोड़े बहुत साइड इफ़ेक्ट्स जो होते हैं वो रहते हैं। इसमें भी कम साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे नोजिया है, वोमिटिंग टाइप की डाय, ये सारी इसकी कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं। अगर आप दवा बंद कर देते हैं तो वो दवा के साथ में साइड इफ़ेक्ट्स भी कम हो जाएंगे। दोस्तों Zincovit Syrup जो है वो ओवरऑल हेल्थ बेनिफिट्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। आप इसको यूज कर सकते हैं अगर कोई कॉम्प्लिकेशंस आपको नज़र आ रही है, वीकनेस की, इम्यून सिस्टम की, मतलब कोई भी कॉम्प्लिकेशंस आपको अगर Multivitamin या मल्टी मिनरल से रिलेटेड आ रही है तो आप Zincovit Syrup यूज कर सकते हैं। ये एपेक्स फार्मास्यूटिकल द्वारा बना के मार्केट में ईजिली अवेलेबल सिरप है। कहीं भी आप एलोपैथ की दुकान से या मेडिकल स्टोर के केमिस्ट की शॉप से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं, यूज कर सकते हैं और इसका बेटर रिजल्ट अपने बॉडी पर प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लास्ट तक देखना ज़रूर से ज़रूर मस्ट है, क्योंकि सारी इन्फॉर्मेशन हमने लास्ट तक दिया है। तो इसके जो भी Multivitamin और Multiminierals हैं बॉडी के लिए बेटर इफेक्टेड हैं। और चैनल को सपोर्ट करना ना भूलिए। Thank you so much, keep support, keep luck. Thank you so much for watching our video.